Tuberculosis, जिसे आम तौर पर TB के रूप में जाना जाता है. यह एक संक्रामक infection है, जो की आम तौर पर फेपणों पर हमला करता है. यह शरीर के अन्य हिस्सों में भी फैल सकता है, जैसे कि मस्तिश्क, रीड की हड़िया दी. आज ज्यादतर TB के मामले एंटिबायोटिक दवाओं के साथ ठीक हो जाते हैं, लेकिन इसमें लंबा समय लगता है, कम से कम 6-9 महीने. TB दुनिया भर में मृत्यू के शीर्ष 10 कारणों में से एक है. लगभग 25 प्रतिशत दुनिया की आबादी निश्क्रिय टीबी से तरस्त है. चलिया जानते हैं कि टीबी कैसे फैलता है? हवा के माध्यम से, जैसे सर्दी या फ्लू की तरहा. जब आप किसी रोगे के संपर्क में आते हैं, जो आपसे बात कर रहा हो, खास रहा हो या चीक रहा हो, तो उसके मूँ से छोटी-छोटी बूने निकलती हैं, जिनमें कीटाणों होते हैं. यदि आप इस वक्त सांस लेते हैं, तो आप भी संक्रमिद हो जाते हैं. आपको यह बेमारी हाथ में लाने या किसी ऐसे व्यक्ति के साथ भोजन साजा करने से नहीं हो सकती. अब जानते हैं सक्रिय टीबी के लक्षन, छाती में दर्द, हर समय ठाकान महसूस होना, रात को पसीना, बुखार, भूख में कमी, वजन घटना. अगर आपको ऐसे कोई भी लक्षन नजर आते हैं, तो तुरंद ही अपने डॉक्टर से परामर्ष ले.